Welcome friends, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे important health related question and answer normal vital in our body, जैसे कि पल्स को कहा जाता है heart rate, ठीक है। जानेंगे heart rate का नॉर्मल कितना होता है, लो कितना होता है, हाई कितने को कहा जाता है। body temperature जानेंगे कितने से ज़्यादा होने से बुखार है बोलते हैं, ठीक है। रेस्पिरेटर respiration rate यह होता है हमारे जो सांस लेने का गति होता है उसको कहा जाता है respiration rate, मतलब कि हम एक मिनट में कितने बार सांस ले रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आता है ऑक्सीजन लेवल, ऑक्सीजन को कहा जाता है spo2, हमारी बॉडी में ऑक्सीजन कितना है, ठीक है। उसके बाद आता है blood pressure, blood pressure हमारा नॉर्मल कितना रहना चाहिए, ठीक है। हाई कितने को कहा जाता है, लो कितना को कहा जाता है। उसके बाद आता है blood sugar, मतलब कि डायबिटीज़, इसका नॉर्मल कितना होता है, हाई कितना होता है, वो भी जानेंगे। हमारे बॉडी में Hemoglobin कितना रहना चाहिए, ब्लड वैल्यू कितना रहना चाहिए, ब्लड पीएच कितना रहता है, इन सभी बातें हम डिटेल से जानेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर से लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
तो अभी हम शुरू करते हैं एक नंबर से। पल्स का मतलब होता है फ्रेंड्स heart rate, ठीक है। इसका एवरेज है 72 बीट पर मिनट, मतलब कि 72 बार एक मिनट में हमारा हार्ट धड़कता है, ठीक है। और नॉर्मल होता है 60 टू 110, इसके बीच में रहने से ठीक कहा जाता है और इससे कम होने से लो हार्ट बीट होता है और इससे ज़्यादा होने से हाई हार्ट बीट होता है, ठीक है। उसके बाद जानते हैं हम body temperature. Average body temperature होता है 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट और 37 डिग्री सेल्सियस, दोनों अलग अलग होता है, ठीक है। दो टाइप से body temperature को मापा जाता है। जो फ़ारेनहाइट है वो 97 टू 99 नॉर्मल कहा जाता है और जो सेल्सियस होता है वो 36 से 37 नॉर्मल होता है, ठीक है। इससे ज़्यादा होने से बुखार कहा जाता है। respiration rate, हम जो सांस लेते हैं एक मिनट में कितना बार लेते हैं उसको कहा जाता है respiration rate. Average respiration rate होता है एक मिनट में 16 बार, ठीक है। और नॉर्मल होता है 10 टू 20 ब्रीथ पर मिनट, मतलब को 10 से 20 के बीच में रहने से नॉर्मल कहा जाता है और 20 से ज़्यादा होने से हाई कहा जाता है। तो हाई होने से आपके चेस्ट में प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आता है blood pressure, मतलब कि बीपी। इसका एवरेज होता है 120 बाई एटी एम एम एच जी और नॉर्मल होता है 110 बाई 70 टू 130 बाई 75 एम एम एच जी। किसी का इससे कम बीपी रहने से उसको लो बीपी कहा जाएगा और इससे ज़्यादा रहने से हाई बीपी कहा जाता है।
उसके बाद आता है blood sugar, मतलब कि डायबिटीज़। दो टाइप का रहता है, एक खाना खाने के बाद होता है और एक खाली पेट में होता है। जो फास्टिंग है वो सेवेंटी टू हंड्रेड टेन इसको नॉर्मल कहा जाता है। और पीपीबीएस जो होता है सेवेंटी टू वन हंड्रेड forty, ये है नॉर्मल होता है। पीपीबीएस का मतलब होता है खाना खाने के बाद और फास्टिंग का होता है खाली पेट में। नंबर पे आता है ऑक्सीजन लेवल, इसको कहा जाता है spo2, इसका नॉर्मल होता है नाइन्टी टू हंड्रेड। इसको चेक किया जाता है पल्स ऑक्सीमीटर में। पल्स ऑक्सीमीटर रहता है जिसको कि उंगली में लगाया जाता है। आप हॉस्पिटल गए होंगे तो आपके हाथ में भी ज़रूर लगाया गया होगा। उसमें चेक किया जाता है सैचुरेशन लेवल कितना है, ठीक है, और उसमें heart rate कितना है दिखाता है। S P O two ninety, ninety से कम होने से ऑक्सीजन लगता है। ऑक्सीजन लेवल नाइन्टी से कम होने से ऑक्सीजन लगाना पड़ता है, ठीक है। नाइन्टी से ऊपर रहने से ठीक होता है और नाइन्टी से कम जाने से ऑक्सीजन का ज़रूरत पड़ता है। सात नंबर पे आता है Hemoglobin. Hemoglobin को hb भी कहा जाता है। मेल में यह रहता है thirteen to sixteen M G per D L और फीमेल में रहता है twelve to fifteen M G per D L, क्योंकि फीमेल में पीरियड होता है उसके वजह से फीमेल में ब्लीडिंग होके ब्लड थोड़ा कम ही रहता है। मेल में थोड़ा ज़्यादा रहता है और फीमेल में थोड़ा कम रहता है। इसको हम नॉर्मली समझे तो पाँच से छः लीटर रहता है मेल में और फीमेल में रहता है four point five to five, four point five to five point five litre, ठीक है। ब्लड पीएच नॉर्मल रहता है seven point thirty five to seven point forty five. तो फ्रेंड्स, ये था हमारे बॉडी का कुछ नॉर्मल वाइटल साइन। आपको अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। Thank you for watching.